Hello friends, welcome to Octopus Classes, subscribe my channel and press bell icon for get video notification and also like, comment and share my video with your friends, thank you. स्वतन्त मंत्री और राजी मंत्री के नाम और उनके विभाग के बाड़े में बताऊंगी, तो चलते हैं, पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जट से सब्सक्राइब कर ले, और साथ ही घंटी को प्रेस कर ले, ताकि वीडियो से सम् पहले मैं परधान मंत्री के मंत्री मंडल और उनमें कितने मंत्री ने सफत ली है, और कितने चेहरे नये हैं, और कितने चेहरे पुडाने हैं, उनके वाड़े मैं आपको पहले बता देती हूँ, परधान मंत्री का मंत्री मंडल नया है, लेकिन तीन कमोबेशन पुडानी है पियम मोधी समेत जिन 58 मंत्रियों ने सफ़त ली है उसमें 38 चहरे मोधी सरकार के पहले कारिकाल के हैं बस 20 नए 20 नए चहरों पर परधान मंत्री मोधी ने इस बार दावा लगाया है यानि क्या कि परधान मंत्री का मंत्री मंडल जो है इस बार वो नया है लेकिन टीम जो वो है वो पुरानी है यानि कि परधान मंत्री ने पिछले बार जो सीट हासिल की थी उन्हें जो परधान मंत्री को पिछले बार विजय मिली थी वो जो टीम थी वो ही टीम इस मंत्री मंडल में है तो पीम मोदी समेत अंठावन मंतियों ने इस बार सफत ली है उसमें 38 मोदी सरकार के जो चहरे हैं वो पहले कारकाल के यानि पहले ही वो पहले के ही मंत्री है बस उसमें 20 नए चहरे हैं और इसी 20 नए चहरे पर मोदी ने इस बार दावा लगाया है नेक्स्ट क्या है कि परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दूसरी बार देश की बागडोर सम्माल लिया है। क्या हैं मोदी कैबिनेट में 25 मंत्री, स्वतंद प्रवार वाले 9 मंत्री, 9 मंत्रियों में 8 पुरानी है, वही राज मंत्रियों में सबसे ज़्यादा चैरे नए है। कि कि जिन मंत्रियों ने सपत लिये उनमें 38 चहरे जो है वो मोधी सरकार के पहले कारेकाल के यानि पहले मंत्री जो पहले मंत्री रह चुके वही है और मोधी कैबिनेट में कुछ 25 मंत्री जो है वो सतंत्र प्रभार में जो 9 मंत्री है उसमें 8 चहरे पुड़ाने है वही राज मंत्रियों में तेरे को पहली बार मंत्री मंडल में जग ही मिली है यानि पहली बार का मतलब वो किसी सभा के सदन के वो किसी सदन के या लोक सभा हो या राज सभा हो उसी सदन के वो मंत्री हो थे उन्हें इस बार पहली मंत्री मंडल में जगा मिली है अब हम देखते हैं कि प्रोफेसर से देश के गृ मंत्री मंत्री तक का लंबा सफरत्य करने वाली राजनात्सी भारतिय जनता पार्टी के ऐसे मजबूत अस्तम है जिनकी पहचान कुसल प्रैसासक और राजनेतिक सुचीता का सम्मान करने वाले परिपक नेता के रूप में होता है राजनासी ने गुरुवार को परधान मंत्री नेरिन मोदी के बाद कैबिनेट मंत्री के तौर पर सपत ली वे इससे पहले मोधी सरकार के पहले कारकार में गड़ी मंत्री थे सत्रंज खेलने किरकेट देखने और संगीत में गहरी रूची रखने वाले भाजपा के चानक के अमित्सा ने राज्य दर्राज्य भाजपा की सफलता की गाथा लिखते हुए इस बार लोक सभा में पार्टी के सदस्यों की संक्या 330 करने में महती भूमी का निवाई है अमित्सा ने गुरुवार को परधान मंत्री नरेंद्र मोधी के मंत्री मंडल कैबिनेट मंत्री के रूप में पद और गोपनेता की सफतली वर्तमान लोक सभा चुन्नाव में पस्चिम बंगाल ओडिसा और दक्चिन भरत में पार्टी के बेहतर प्रदर्शन के लिए भाजपा अध्यक्ष अमित्सा की सफल रनीती को स्रे दे रहे हैं राजनितिक विशलेशक मानते हैं कि विचार धड़ा की द्रिश्टता अस्तीमित कलपना सीलता और वास्तविक राजनितिक लचिलेपन का सांदर समन्वे कर सान कर अमित्साने चुनावी समण में भाजपा की सांदर जीत का मार्ग प्रसक किया है नेक्स्ट मारे किंद्रे मंत्री नितिन गटकरी परधन मंत्री नैंद मोधी की पिछली सरकार में सबसे ज्यादा करमठ मंत्री की पहचान बनाने वाले नितिन गटकरी एक बार फिर मोधी सरकार में मंत्री है सरक निर्मान में अगर मोधी सरकार की वहावाही होती है तो इसका कारण नितिन गटकरी का बुनियादी धाचे पर किये गए कारी है निक्स्ट मारी किंद्री मंत्री एस जै संकर डिपलोमेट से राजनेता बने एस जै संकर पहली बार में ही सीधे कैबिनेट मंत्री बन गए डोक लाम विवाद से लेकर संयुकत राजि में भरत की पैरवी तक एस जै संकर की जवर्दस्त भूमिका रही है S. J. Sankar और नरिंद्र मोदी की जान पैचान उनके PM बनने से पहले की है 2012 में जब मोदी गुजरात के मुक्यमंत्री के रूप में चीन के दोड़े पर थे उसी दोरान S. J. Sankar उनसे यानि मोदी से मिले थे दोनों के बीच दोनों यानि मोदी और जैसंकर के बीच बात चीत हुई थी कुछ ऐसी बाती हुई कि मोदी जैसंकर के मूरीद हो गये 2015 की जनवरी में विदे सचीप की कुर्सी से सुजाता सीक की विदाई इसके तुरंत बाद PM मोदी की अद्धचता में हुई मंत्री मंडल की एक बैठक में S. J. Sankar को विदे सची बनाने का फैसला लिया गया था J. Sankar उज जैसंकर उस राजने को में से एक है जिने चीन, अमेरिका और रूस तीनों ही मुलकों में काम करने का अनुभव है Next हमारा केंद्रे मंत्री इस्मृति इरानी पहली बार जब परधन मंत्री नरिद मोदी ने देश की बागडोर सम्हाली तो उनके मंत्रियों में सबसे चौकाने वाला नाम इस्मृति इरानी का था जो उस वक्त अमेठी में राहूल गांदी से चुनाव हार कर आई थी लेकिन सरकार में ना सिर्फ वो कैबिनेट मंत्री बनी बलकि सीधे मानव संसाधन विकास मंत्राले का जिम्मा लिया अपकी बार तो राहूल गांदी को हरा कर वे यानि इस्मृति इरानी सुर्ख्यों के सीखर पर आ चुकी है और एक बार फिर कैबिनेट मंत्री के रूप में सफत लिये नेक्स्ट के दिर केंद्री मंत्री में हमारा मंत्री है नेंद्र तोमर मत्य परदेश के भाजपा के प्रमुख नेता नेंद्री सीह तोमर को गुरुबार को केंद्री मंत्री मंदल में लगातर दूसरी दफा सामिल किया गया वर्स 2014 में ग्वालियर से लोगसभा चुनाव जीतने के बाद नेंद्रिसी तोमर्क ने केंद्र की राजनीतिक में लंबा रास्ता तै कर लिया नेक्स्ट केंद्री मंत्री में नेंद्रिसी तोमर है उन्ही का कुछ अपसेस भागी है वर्स दोजर चौदे में वह ग्वालियर लोकसभा सीट में सांसत बने और केंदर सरकार में कैबिनेट अस्तर के मंत्री बनाए गये उन्होंने कैबिनेट मंत्री के तौड पर खनन, इस्पात, सरम, रोजगार और ग्रामिन विकास और पंचायत राज जैसे मंत्रालों का दैतु समाला वर्सद दोजल उनीस के लोकसभा चुना में उन्हें मुरैना बेजा गया और यहां 1.13 लाख मतों के अंतर से विजय हसल की निक्स्ट मारा केंद्री मंत्री में रवी संकर प्रसाद पिछली वार जब रवी संकर प्रसाद कानुन मंत्री बने तो वे राजी सवाग के सांसर थे लेकिन इस वार पटना साहीब में सतुरदन सिन्ना को खामोस करके जैसी जीत हासिल की उसके बाद उनका मंत्री बनना तै माना जा रहा था और वही हुआ रवी संकर प्रसाद ने मोदी सरकार के पहले काड़काल में 26 मईदर 14 को संचार और सूचना प्रदोगी मंत्री के रूप में न्यूक्त होने के बाद से भारत के दूर संचार छेतर को पुनर जीवित करने मे आहम भूमी का निवाई है नेक्स्ट अमारा प्यूस गोयल प्रदान मंत्री नैंदर मोदी की पिछली सरकार में प्यूस गोयल की एंट्री भी राजमंत्री के रूप में हुवी थी लेकिन जल्दी उनकी तरकी हो गई थी और वे रेल मंत्री बन गये थे बीच में अरुन जेटली की बीमारी से साय में आये साय में ये चर्चा भी तेज हो गई की गोयल ही वित मंत्री बनेंगे वित मंत्री तो नहीं बने लेकिन जेटली की बीमारी के दोरान बजट पेस किया था नेक्स्ट अमारा केंद्रे मंत्री में मंत्री है धर्मिंद्र परदान धर्मिंद्र परदान पिछली मोधी सरकार में राज मंत्री के रूप में ही आये लेकिन जल्द ही उनका भी प्रमोशन हुआ और वे पेट्रोलिय मंत्री बन गये मंत्री के रूप में इनके दोड़े में सुरू किया गया उजवाल गैस कारेकरम गरीब तबको को बीजेपी की तरब खीचने में कारगर साबित हुआ साथी ओडिसा में बीजेपी को मिली जीत के पीछे भी इनका यानी धर्मिंद्र परधान का बड़ा हात माना जाता है तो अब की बार फिर धर्मिंद्र परधान मोदी सरकार में सामिल हो चुके हैं नेक्स्ट हमारा केंद्रे मंत्री में प्रकास जावेडकर पिछली सरकार में प्रकास जावेडकर भी जूनियर मंत्री के रूप में ही आये लेकिन बीच में ही तरक की पाकर मानव संसाधन विकास मंत्री पन गए राज्ची सभा से आने वाले जावेडकर की दोवारा ताज पोसी बताती है कि परधान मंत्री उन पर कितना भुरोसा करते हैं नेक्स्ट हमारा है अरजुन मुंडा इने जारकंड में मिली सांदर जीत का इनाम मिला हैं अर्जुन मुंडा प्रदेश के तीन बार मुख्य मंतरी रहे हैं, प्रदेश यनि जारकंड के जारकंड के तीन बार मुख्य मंतरी रहे हैं, अर्जुन मुंडा खुंटी लोकसवा सीट से जीत कर आये और वे पहली बार किंद्रे मंतरी बन रहे हैं जारकन आंदोलन से CIC सफ़र सुरू करने वाले अरजुन मुंडा के जड़िये जारकन में बीजेपी आदिवासी रुख को अपने साथ जोरे रखना चाहती है नेक्स्ट हमारा है केंद्रिय मंतरी रमेश पोखरियाल निसंग उत्राखन में बीजेपी ने पांच सीटे जीती तो उसका इनाम राज्जी के पुर्व मुख्य मंतरी रमेश पोखरियाल निसंग को मिलता है उत्राखंड के हरी द्वार सीट से जीते निसंग के लिए मोधी सरकार में कैबिनेट मंत्री का द्वार खुल गया करनाटक के नेक्स्ट हमारे क्या है केंद्रे मंत्री प्रहलाद जोसी करनाटक के धारवार सीट में लगातर चौथी बार सांसत बने प्रहलाद जोसी RSK बहतर करी भी माने जाते हैं करनाटक BJP के लिए दक्षिन में विजय द्वार है इसलिए जोसी का कैबिनेट मंत्री के रूप में ताज पोसी चुनावी गती को साधने वाला भी हो सकता है जोसी ने भगवा दल के गढ़ कहे जाने वाले धारवार इलाके से चौती बार जीत हासिल की है भाजपा की करनाटक इकाई के प्रदेशा अध्यप्ज जोसी उस समय चर्चा में आये थे जब पार्टी ने हुबली के इदगह मैदान में तिरंगा फैराने को लेकर आंदोलन चलाया था उन्होंने 1990 की यानि प्रलाद जोसी उन्होंने 1990 की सुर्वात में कस्मिर बचाव आंदोलन से भी खासी पहचान मिली उन्होंने पहली बार 2004 में संसदिय चुनाव जीता और उनके बार 2009, 2014, 2019 में लगातर चुनाव जीतने में सफल रहे वह यानि प्रलाद जोसी प्रलाद जोसी भाजपा की करनाटक इकाई के महा सच्छिव रहे और फिर 2013 में वह प्रदेशा अध्यक्च बने अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही लाइक, कॉमेंट, सेयर करना ना भूले बाबाई झाले झाले